राज्य सरकार के मंत्री तुलसे सलावट से कॉंग्रेस सरकार गिराने को लेकर सवाल पूछने वाली युवती के साथ किये जा रहे दूर वहवार से महिलाओं में आकरोश है शहर महिला कॉंग्रेस सेवादल ने आज मंत्री तुलसे सलावट का पुतला फूका और युवती को प्रताडित करने वालों के खिलाफ कारवाई की मांग को लेकर ग्यापन दिया शहर चिला कॉंग्रेस अध्यक्ष महेंद कटारिया के मार्ग दर्शन में शहर महिला कॉंग्रेस सेवादल की कारे करता और कॉंग्रेस कारे करता महुरोड स्थित फवारा चोक पर एकत्रित हुए कॉंग्रेस कारीकरता राज्य सरकार के काभिना मंतरी तुलसी सिलावरट से एक यूफटी द्वारा प्रदेश की कमलनाद सरकार को गिरा कर चुनाफ करवाने संब्धित सवार करने पर मंत्री समर्थक द्वारा यूफ्ती के अश्लील मेसिज को सोशल मेडिया पर चलाने से आक्रोशित थे आक्रोशित कारी करताओं ने मंत्री तुलसी सिलावट के खिलाब जमकर नारेबाजी की और इस्तिपे की मांग की कारी करताओं ने मंत्री तुलसी सिलावट का पुतला भी पूका कारी करता इसके पश्चात कलेक्टर कारे ले पहुँचे जहां ग्यापन, SDM शिराली जैन को सोपा गया इस मौके पर कांग्रे सेवादल अध्यक्ष, महिट मिश्रा, महिला अध्यक्ष संगीता कांकरिया, श्रीमती नीशा विजय, सहित बड़ी संख्याओं में महिला कारे करता उपस्थित थी निश्ची तोर पर आप देखें कि जब से प्रदेश में पिछले दर्वाजे से शिवरा सिंग की सरकात प्रदेश में काबिज हुई है, तब से निरंतर महिलाओं पर अत्याचार और अपराद निरंतर बढ़ रहे हैं, आप कई घटना ऐसी हुई जिसमें आज तक कोई रो दोराने से हैं, हम इस मामले में कांग्रेस दोरा इसमें पूरे प्रदेश में सभी जेके महिला कांग्रेस तो महिला कांग्रेस सेवदल दोरा इसमें ग्यापन दिये गाएं और शीकर कारवई की मांग कर रहे हैं और हम यह मांग करते हैं कि नाप्रादों को रोग ठाम लग आप देखिए कि एक जिम्मेदार पत पर रहने के बाद मानी मंत्री मोद है एक छोटे से यूती के छोटे से प्रशन पर इतने घबरा कर इतने बुखलाट प्रदरशित कर रहे हैं यह अपना आप में एक अच्छी स्वस्त प्रजांदान्तिक व्यवस्ता नहीं है आप समझे यूती दरा सिर्फ सरकार गिराने का प्रशन पूचा गया था और उसके बाद जो आम जंता पर खर्चा और व्यव्यव बढ़ रहा है भार उसके असमध में प्रशनalition पूचा था उसके बाद उनके समध्तक पर निरनतर उस यूती का अश्यल फोटौह को आप फेस्बुक करने की बिचार करेंगे हम इस संब्द में मैं एक आम मैला हूँ और मैला संगटन से जुड़ी हुई हूँ और अगर ऐसे अत्याचार सबसे होता जाएगा तो आम लोगों को जिने का कोई हक निये मतलब हमारा जिने का कोई हक निये हम नहीं सवाल कर सकते क्या हमारा हक निये क अधाइद्व्म के लिए तिए दलिंदों का मंतरी जी लिए मैं यहांगा कि तुरइंत लड़की को इंसाफ मिले और हर महीला को इंसाफ मिले और ताकि मेला जी सके खुला जी सके भारत सोतंतर है कौन के आरोप्यों के भाजपा के युवाई काई भाजियों मों से जुड़े होने की बात जिले में कॉंग्रेस ने भाजपा को निशाने पर ले लिया कॉंग्रेस के छात्रिकाई एनस युवाई और जीरा कॉंग्रेस ने जावरा और अतलाम में फुतला फूब कर विरोध दर्श क और आरोपियों को फासी देने की बांग की। वो 24 घंटे में आरोपियों को फासी देना बहुत जरूरी हो गया है। प्रदेश में अपराधियों को भाजपा द्वारा संडक्षन देने का आरोप लगाते हुए मुख्य मंत्री शिवरा सिंग का फुतला जलाया गया। जावरा में हुए दुलहन हत्या कांड के दोनों आरोपी भाज यमो पदधिकारी रह चुके हैं। इसी को लेकर कॉंग्रेस ने भाजपा पर आपराधिक तत्वों को संडक्षन देने का आरोप लगाया है। आज शिवरा सिंग्चोवान मुख्य मंत्री का फुतला धन किया है। हमारे रतलाम जिले में जावरा में एक बेटी जिसके साधी हो रही थी। लेकिन बाजपा के यूआ मोर्चा के पदाधिकारी और बाजपा के आईटी सेल के पदाधिकारी जो वर्तमान में पत्पे तेरा तारिक को उन्होंने बाजपा की मीटिंग में समील हुए। उन लोगों ने ब्यूटी पालर में गलार रेत कर तिन दाड़ में उसको मोत की गाड़ उतार दिया। मतलब शिवराज के राज में बाजपा के नेता और कार्यकरता इत्ती गुंडा गिर्दी पागाएक हमारी इन बेटियों को मत्यपर्दस में सुरक्षा नहीं मिल रही है। इस बात को लेकर हमने आज मांग करिये बाजपा के नेताओं को जिन लोगों ने एक काम किये उनको फासी हो और जो बाजपाख नेता इनको को सरक्षण दे रहे हैं उनकी मोबाइल की रिकारडिंग जाज की जाए। और जो बाजपा नेतायन को स्रक्षेन उनके उपर एक सो बीस बी में कारवी होना चाहिए यह मांग हम कर रहे हैं प्रसासन से और हमने राज्य पालजी मोधव को भी हमने लिखा है और इस पर लगातार जब तक इन लोगों को फांसी नहीं हो और बाजपा के जो पीछे से जो की चिट्टी आप पर आप सब पढ़ लेना उसमें लिखा कि हमने छे मेने पहले इनकी संदिक परिस्टी को देखते हूं पार्टी बाहर निकाला मेरा केना है मैं भी एक जिला कांग्रेस का अध्यास हूं मेरी पार्टी में अगर कोई कारे करता इस तरह से क्रत्य करता और म आपको थबूत दे देंगे उन्होंने प्रदेश अध्यास साथ मीटिंग करी है और भाजपा में है वह अभी भी वरतमान में उनकी आईडी पे भी बाजपा का पत लिखा हुआ है केवाल भाजपा जूड बोल रहे है केवाल भाजपा आपको बचा नेम लगी है इसी तर्थे से जावरा में जिला NSUI और जावरा ब्लॉक कॉंगर्स कमिटी द्वारा आरोपियों का पुतला फूप कर जमकर भाजपा सरकार के खिलाप नारेबाजी की NSUI जिला अध्यक्ष पपू चारोडिया के मार्क दर्शन में पुतला दहन के बाद कारी करता हुने राज्येपाल के नाम ग्यापन सोपा ग्यापन में मांग की गई की दुलहन की हत्या करने वालों को फासी की सजा दी जाए जावरा में रविवार को हुई दुलहन के हत्या के मामले में कॉंग्रेस ने जावरा में कैंडल मार्च निकाला इस मार्च में बड़ी संख्या में महिलाओ सहित कई कॉंग्रेस नेता और कारी करता हातों में मुमबत्ती और मशाल लेकर निकले कॉंग्रेस का ये मार्च शहर के रतलामी गेट से चलकर मुख्य मार्गों से होते हुए जावरा के घड़्डावर चुराये पर पहुचाूं जहां हत्या के आरोपियों के लिए सब्ट से सब्ट पासी की मांग की कॉंग्रेस जिला अध्यक्ष राजेश भरावा ने आरोप लगाया की दोनों आरोपी भार्टी जनता इवा मोर्चा के पद अधिकारी हैं और इन्हें भाजपा की लोगों का संड़क्षन मिल रहा है इस हत्या कांड के बाद राजे सबसांसत और पुर्व मुख्य मंत्री दिगविचे सिंग का एक वीडियो बयान के बाद जावरा में कॉंग्रेसी नेता वा कारी करता मेदान में आ गए और बड़ा केंडर मार्च निकाला दरसल इस वाइरट वीडियो बयान में पुर्व मुख्य मंत्री दिगविचे सिंग ने दोनों आरोपियो को भाजपा का बताया और भाजपा पर जम कर निशाना साधा वीडियो में दोनों आरोपियो के फेस्बुक स्क्रिन शॉट भी दिखाये गए नगर निगम की सफाई दरोगा ने नगर निगम में नौकरी लगाने के नाम पर कई युवोगों को ठग लिया ठगी के शिकार युवा अब इस सफाई दरोगा के खिलाफ कारवाई के लिए कई बार पुलिस और प्रशासन से गुहार लगा चुके हैं किन्तु अभी तब कोई कारवाई नहीं हुई इन युवाओ का कहना है कि दरोगा की पूत्र सत्ताधरी पार्टी का नेता होने से प्रशासन हम गरीबों की नहीं सुन रहा है नगर निगम में सफाई करमचारी के रूप में स्थाई नोगरी लगाने के नाम पर हुई इस ठगी के शिकार युवा के साथ साथ एक दो महिलाए भी हुई है इन युवकों और महिलाओ ने नगर निगम के सफाई दरोगा सुरेश निंदाने को हजारों रुपे दिये हैं 40,000 से लेकर 80,000 तक के सफाई दरोगा ने इन युवकों से लिये हैं करीब 5 साल होने को आए लेकिन इन युवकों को नोकरी नहीं मिली अब इन्होंने अपने रुपे वापिस मांगे तो इनको धमकाया जा रहा है ठागी के शिकार ये युवक और महिलाओ ने तो कलेक्टर और S.P. को लिखित में शिकायत भी की है किन्तु कोई कारवाई नहीं हुई है पिडित युवकों का कहना है कि सफाई दरोगा के पूतर राजनीती में है और सत्तादारी दल से जुड़े है इस वजह से प्रशासन हमारी शिकायत की बावजूत भी सफाई दरोगा के खिलाफ कोई कारवाई नहीं कर रहा है युवकों की मांग है कि प्रशासन जल्दी से जल्दी सफाई दरोगा के खिलाफ कारवाई कर उन्हें नियाए दिलाए चुझार के नाम पर चार्ट सो भी सी दोगादड़ी खी गई है तुरेस निंधा ने जाए पता बावुला निंदा ने सब हमें नोकरी के नाम पर पैसे लिए और पास साल हो है कितने पेसे लिए और कितने लोगों से ले लिए साफ अभी मेर से 80 रुपे ले रखें हैं मेरी पत्नी कोमल उसके नाम पर नाम से मेंने पैसे दिये देगा वाज करा दूं कल करा दूं इसे करकर रखे और साफ बेकुब बना इतने साल दोखा दड़ी करी अस तक पेसे मांगन आप ज बिसके बॉत सारों नंग आया ने नाम बता है यह नगर नियंक में माली के पूस्ट पहीं कि derived वखकर थी प्याब पीजोश्य क्वे देवेशंब्ए अब उनने क्या है एंनोंने करऊ है कंडियों कर रहा हैं पर अधिम उपर ём्रें हैं नाम पर लोगों से लेगी था vigor उन्हें कर आपको सिकार ने कि अभी कि हमारी शिकाय करता है एक राजनीतिक प्रेशर भी होता रही होता है लोग से फोन लगाते हैं धमकिये देते हैं थोले दिन इनके परिवार भी नगत निगम में कितने लोग होंगे क्या होंगे काम करता है इनके लोग होंगे होंगे साथ 10-12-15 तो होंगे ही सही इस जी जो आपके खिलाब जो अवे दिन दिया गया है क्या है इस अप्रफ नाला गेंग में थे अप्ती जो बंद होती है अब वह यह आप आरोब भी लगाएगा के पैसे अगेर अली आश्या है एक बाप पादाओं पैसे लेते तो मंदब केली बद तो आज दस साल पेले का बचा रहा है भी लिया आज दस साल पेले तो मुझे नहीं लगता कि इतने साल कोई भी रह सकता है कोई रह सकता भी दस साल में तो मेरे घर भून देते हैं तो दस साल पेले तो कोई भी भी नहीं था रतलाम जिले के आलोट में सरकारी विश्राम ग्रह का गंगा जल से शुद्धिकरण किया गया यह शुद्धिकरण किया है आलोट के कॉंग्रेस कारे करता होने शुद्धी करण की वज़ थी प्रदेश सरकार के मंत्री हर्दीप सिंग डंग का विश्राम ग्रह में रात्री विश्राम करना कॉंग्रेस से बगावत कर भाजपा में शामिल होकर भाजपा सरकार में मंत्री बने सुवासरा की पूर्विधायक हरदीप सिंग धंग ने बीती रातरी रतलाम जिले के आलोट के विश्राम घ्रह में विश्राम किया था मंत्री धंग के आलोट की पावन धर्ती पर रुखने को कॉंग्रेस कारी करताओं ने आलोट का अपमान बताती हुए कहा कि पार्टी के गद्दार के लिए यहां कोई जगा नहीं है गद्दार ने यहां रुख आलोड की पावन धरा को अपवित्र किया है इसलिए कॉंग्रेस कारेकर्टाओं ने नीम के पत्तों और गंगा जल से विश्राम घ्रह का शुद्धिकरण किया है कॉंग्रेस कारेकर्टा कमलनाथ के नारे लगा रहे थे और मंत्री डंग के फोटो पर जूते भी बरसा रहे थे गत रात्री में मद्धिय प्रदेश सरकार के मंत्री हरदीप सिंग डंग भोपाल से सुवात्रा जाते समय यहां रुखे थे मंत्री जी अल सुबह अपने शेतर के लिए रवाना हो गए कॉंग्रिस कारिकर्ता ने मंत्री हर्दीप सिंग डंग को चोर भी बताया रात देर रात एक चोर इस आलोट की पावन धर्ती पे आया था वो रात के अंधेरे में आया और सुबह के सुरज देवता के पेले वो इस आलोट धर्ती से चला गया जब हम लोगों को ये जानकारी मिली के प्रदेश का पुरु विधायक गधार कांग्रेस पाटी का गधार जिसने कांग्रेस पाटी के सीने में खंजर गोपा है पीट में खंजर गोपा है वो इस पावन धर्ती आलोट पे आया था उसका विरोध दर्ज करने हम रेश्टाउस आये हैं शहर कांग्रेस के माध्यम से युवक कांग्रेस के माध्यम से यह यहाँ पर आज शुद्धिकरण का कारीकम किया गया कि कर दूआ है यहाँ शुवक का गया बादार शुद्धिकरण का जूद्धिकरण का इवक का जुवक के बढू है